हलो फ्रेंट्स आज के इस वीडियो में आपको यह बताने जारूं कि कैसे आप अपने Nokia G10 Android वाइल फोन में आप बैटरी परसेंटेज सेटिंग को आप इनेबल कैसे कर सकते हैं और यह बैटरी परसेंटेज सेटिंग इनेबल होने के बाद यह सेटिंग कैसे काम करती है आज क आपको ऑप्शन मिलेगा यह बैटरी का बैटरी पे आपको सेलेक्ट करना है अब आपको बैटरी के इस पेज में आपको नीचे की साइड में यह बैटरी परसेंटेज का ठीक है बैटरी परसेंटेज के ठीक सामने आपको यह बटन दे रखा है इसे आपको सेलेक्ट करना ह और इसे on करना है इसे on करने से पहले मैं आपको कुछ बाते हैं यहाँ पर बता देता हूँ आप मेरे मुवाइल फून की सबसे उपर टॉप पे देखें यहाँ पर बैटरी का आइकन दिखाई दे रहा है यह हमारा बैटरी का परसेंटेज शो करता है कि हमारे मुवाइल फून की बैटरी जो है 100 में से कितनी बची हुई है तो यह सेटिंग बैटरी परसेंटेज सेटिंग इनेबल करने के बाद कुछ इस तरीके से काम करती है आपके Nokia G10 Android मुवाइल फून में अब मैं आपको इस सेटिंग को ढूंडने का यानि की बैटरी परसेंटेज सेटिंग को ढूंडने का एक शोटकट तरीका बता देता हूँ आपके मुवाइल फून में इसके लिए आपको करने क्या होगा आपको अपने वाइल फोन का setting page open करना है ठीक है setting page open कर लीजिए setting page में आपको सबसे ओपर यह option मिलेगा search setting का search setting पे select करना है और यहाँ पर आपको search बार में type करना है battery percentage ठीक है जो setting का name है वो आपको पूरा type करना है तो आपको नीचे ओप्शन दिखाई नहीं देगा इस बात का ध्यान रखना है तो चलिए वीडियो को आगे continue करते है जब यह नीचे ओप्शन शो हो जाएगा battery percentage इसे आपको select करना है इससे क्या होता है आपका mobile phone आपको direct setting page में लेकर आ जाता है और इस setting को highlight करता है तो यह एक shortcut तरीका है battery percentage setting को ढूंड़ने का आपके mobile phone में ठीक है